जय हिंद स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत वेलकम है आपके अपने YouTube channel Sonu sir classes में। स्टूडेंट, जैसा कि आप सभी को अपडेट दिया गया है, आज है आप सभी का 10 अगस्त जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे। और 10 अगस्त को अगर मैं आपको बताऊं तो आपके क्वेश्चन एंड आंसर चैलेंज को आपको ऑप्शन मिल जाएगा। एंड साथ में आप सभी को मैं बता दूं, जैसा कि क्वेश्चन आंसर चैलेंज यानी आंसर की आते ही आप थोड़ा सा आइडिया लगा पाओगे कि आपका यहाँ पे मार्क्स कितने मिलने वाले हैं और उस आधार पे आप धड़ल्ले से अपना चॉइस फिलिंग करना शुरू कर दोगे। लेकिन स्टूडेंट्स, मैं आप सभी को बता दूं, चूंकि नॉर्मलाइजेशन है तो आपके सोचे हुए रैंक से जो आपका रैंक आएगा वो ऊपर नीचे हो सकता है। एंड चॉइस फिलिंग का मैं आपको ऑप्शन दिखा दूं कि उपलब्ध करा दिया गया है आप सभी को स्टूडेंट, है ना। Manage choice filling and locking पे अगर आप क्लिक करेंगे तो अभी आपका चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आपका खुल जाएगा और देख सकते हैं आप सभी यहाँ पे आपको चॉइस फिलिंग करने का ऑप्शन यहाँ पे दिया जा रहा है। स्टूडेंट्स, मैं आपको बता दूं कि एडमिट कार्ड आप डाउनलोड नहीं कर सकते हैं, ये एक्टिविटी क्लोज कर दी गई है। और आपके पास अगर अपना एडमिट कार्ड नहीं है तो आप बहुत बड़े प्रॉब्लम में यहाँ फंस सकते हो, ठीक है, क्योंकि ये एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स है जो कि आपको अपने एडमिशन में चाहिए ही चाहिए, जो कि यहाँ पे इन्होंने आपका मेंशन भी करा है, ना। ये सब लिख के आ रहा है, देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है, attention you are advise to fill up only those choices which you would indeed like to accept and join, है ना। तो यहाँ पे आप वही चॉइसेस भरेंगे जो एक्सेप्ट और ज्वाइन कर सकते हैं। If offered, mindful choice filling will help you to avoid any unnecessary hassle of withdrawing from counselling. This will also help the system to reduce seat vacancies, ठीक है। तो कहने का मतलब है आप अपना जो आपको जहां एडमिशन लेना है, जिसको आप जो है पसंद करते हैं, जहां एक्सेप्ट कर सकते हैं और ज्वाइन कर सकते हैं, वही चॉइसेस भरें। और वो कैसे भरा जाएगा, कब भरा जाएगा, ठीक है, वो भी मैं बताऊंगा आपको। जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है दोस्तों, क्योंकि अगर यहाँ पे आप गलती कर दिए एक बार तो उसको दोबारा आप सही नहीं कर सकते, है ना। और क्या कह रहा है यहाँ पे नीचे कि it is mandatory to complete the following steps to download admit card, है ना। तो ये एडमिट कार्ड डाउनलोडिंग से रिलेटेड यहाँ पे इंफॉर्मेशन दी गई है। इसमें मैं आपको बता दूं कि एडमिट कार्ड अगर आपके पास नहीं है तो आप बहुत बड़े प्रॉब्लम यानी संकट में है, एक समस्या में है, क्योंकि एडमिट कार्ड एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जिसके बिना आपका एडमिशन यहाँ पे नहीं हो सकता है ना स्टूडेंट्स। तो देखिएगा यहाँ पर आपका एडमिट कार्ड बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट। और स्टूडेंट्स अगर आपके पास एडमिट कार्ड नहीं है तो आप कहीं से भी अपने PDF की प्रिंट निकालवा करके उसको रखो अपने हार्ड कॉपी अपने पास, कुछ भी व्यवस्था करो लेकिन एडमिट कार्ड निकलवाओ। अगर इस साल यानी 2023 में आप Polytechnic करना चाहते हो यूपी Polytechnic के थ्रू तो ठीक है, नहीं तो कोई एडमिशन आपका नहीं करवा पाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है और यहाँ गलती नहीं करनी है। दूसरी बात, अगर आप चॉइस फिलिंग का ऑप्शन ओपन करोगे आपका ओपन हो जाएगा, लेकिन दोस्तों ये चॉइस फिलिंग करने की गलती आपको नहीं करनी है। यहाँ पे कॉलेज सिलेक्ट नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे चॉइस जो है वो आपका लॉक हो जाएगा। अगर आप लॉक नहीं भी करोगे तो यहाँ जैसे ही चॉइस फिलिंग ओवर होगी, हालांकि ये लास्ट डेट क्या है वो भी मैं आपको इन्फॉर्म करूंगा और कब यहाँ पे चॉइस फिलिंग करना है वो भी जानकारी दूंगा, लेकिन उससे पहले आप बहुत इंपॉर्टेंट एक यहाँ पे बात है उसको समझ लीजिए कि आप यहाँ पे चॉइस फिलिंग अभी नहीं करेंगे, है ना। चॉइस फिलिंग क्यों नहीं करेंगे स्टूडेंट्स? क्योंकि अगर चॉइस फिलिंग अभी आप कर दिए तो आप बहुत बड़ी प्रॉब्लम में पड़ जाओगे और आपका जो चॉइस फिलिंग होगा वो रैंक के अनुसार होगा, आपके रैंक जो भी आएगा उसके अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे चॉइस फिलिंग होगा। कैसे रैंक के अकॉर्डिंग करना है, मैं थोड़ी सी झलक आपको ओ आर सी आर जिसकी मैं लगातार चर्चा कर रहा हूं आपके साथ वीडियोस में, उसको थोड़ी सी मैं उसका झलक दिखा दे रहा हूं, थोड़ा सा समझा दे रहा हूं थोड़ा, क्योंकि आपको आइडिया लग जाए कि कैसे एडमिशन होता है यूपी Polytechnic में और आप यहां पे गलत कदम जो है ना उठाएं। तो चलिए देखते हैं ओ आर सी। तो स्टूडेंट्स जो आप अभी अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं ये है आपका ओ आर एंड सी आर, है ना। इसमें क्या करना होता है आपको, सबसे पहले राउंड कितने राउंड तक आप देखना चाहते हो कि काउंसलिंग में कितने रैंक तक के बच्चों को एडमिशन मिला, यहाँ सेलेक्ट करना होता है। अगर पर्टिकुलर कोई एक इंस्टीट्यूट को देखना चाहते हो तो यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो, जो कि अभी आप देख पा रहे हो मैंने सिलेक्ट किया है aeronautical training institute UP Lucknow, जो कि ग्रुप आई जो है ना आपका ग्रुप आई, जो कि सबसे टफेस्ट Polytechnic में आप समझ लीजिए ग्रुप है आपका सबसे, है ना। उसमें कितने रैंक तक के बच्चों को एडमिशन मिला ओपन से यानी जनरल कैटेगरी में, वो मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ। प्रोग्राम मैंने सिलेक्ट नहीं किया, मैंने सीधे ये देख रहा हूँ कि जो आपका टोटल जो ये एयरक्राफ्ट वाला है जिसमें हेलीकॉप्टर वगैरह सब कुछ है, एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस, एवियोनिक्स, सबका एक साथ मैं यहाँ पे देख रहा हूँ। और कैटेगरी मैंने यहाँ पे सिलेक्ट की है जनरल यानी कि ओपन, जैसा कि आपको मैं ओपन करके दिखा दूँ, देखिए आप ओपन यहाँ पे मैंने सिलेक्ट करा है ना। तो इस प्र, इस प्रकार से आपको यहाँ फिल्टर लगाना होता है अपने अपने ज़रूरत के अनुसार, जो कि हर बच्चों की एक अपनी ज़रूरत होगी। कोई लखनऊ में पढ़ना चाहता है, कोई कानपुर में पढ़ना चाहता है, कोई ग्रुप आई से पढ़ना चाहता है, ग्रुप ए से पढ़ना चाहता है, कोई ग्रुप ई से पढ़ना चाहता है। तो सब बच्चों की अलग अलग अपनी अपनी जो है यहाँ पर जो है पढ़ाई करने की जो है इच्छा है, ड्रीम है, है ना। तो सबका कंडीशन, सबका अपना अपना अलग फिल्टर होगा। इसलिए मैं कहता हूँ कि काउंसलिंग एक जो है अपने आप में एक कला है। अगर आप सीख पा रहे हो तो सीख के करो, हंड्रेड परसेंट एक एक वीडियो आपको मिलेगी, और नहीं कर सकते हो सेल्फ, ठीक है, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हो। वैसे अगर आप ए टू जेड सभी वीडियो चाहते हैं काउंसलिंग की, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लीजिए। सभी वीडियोस आपको इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, sonu sir classes के माध्यम से आपको उपलब्ध कराया जाएगा। अब स्टूडेंट्स मैं आपको दिखा दूं, यहाँ फालतू की ज़्यादा बातें ना करते हुए, कि आप देख पा रहे हो यहाँ पे राउंड वन लिखा हुआ है, यहाँ पे तीन एक round, round one, round one, round one आपको दिख रहा है। इसमें एवियोनिक्स है, एक आपका मेंटेनेंस इंजीनियरिंग है, एक हेलीकॉप्टर एंड पावर प्लांट्स है, है ना। इसमें देखिएगा तीनों ग्रुप्स में ओपनिंग रैंक यानी आठ रैंक रही। ये देखो पहले रैंक वाले ने सिर्फ पहली पहला जो है एडमिशन ओपनिंग रैंक में यहाँ पे लिया है।
और यहाँ पे आपका थर्ड वाले ब्रांच में इकसठवें रैंक वाले को पहला यहाँ पे आपको एडमिशन मिला है। इसके बाद देखो आपका जो आपका एवियोनिक्स ब्रांच है, इसमें अंठावन अंठावन रैंक पे क्लोज हो गया है एडमिशन। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे आपका 33 रैंक पे क्लोज हो गया है और यहाँ पे आपका 88 रैंक पे पहले राउंड में जो है एडमिशन क्लोज हो गया है ना। तो इस प्रकार से आप देख सकते हो कि पहले राउंड में इसका मतलब क्या है, सीधा सम, ये मतलब मतलब समझो कि जो आपका यहाँ पे पहला मतलब आपका ये है कि ये जो ब्रांच है यानी कि आपका diploma in aircraft maintenance engineering avionics जो है आपका, इसमें ओपन कैटेगरी में यानी जनरल में पहले बार में पहले राउंड में आठ रैंक से लेकर के अंठावन रैंक तक के बच्चे को एडमिशन मिला था। वहीं अगर हम बात करें एयरक्राफ्ट मेंटेनेंस इंजीनियरिंग की, तो वहाँ पहले रैंक से लेकर 33 रैंक तक के बच्चे को मिला था पहले राउंड में। और वहीं अगर हम पावर प्लांट जो है यहाँ पे हेलीकॉप्टर एंड पावर प्लांट्स की बात करें तो ये इकसठ रैंक से लेकर अट्ठासीवें रैंक तक यहाँ पर बच्चों को एडमिशन मिला था, ठीक है। इसी प्रकार राउंड टू में भी आप देख सकते हो जो है यहाँ पे, अब देखो अगर मैं एक चीज़ देखूँ तो एक चीज़ आप देख पा रहे होंगे, देखो ये round two round two round two है तीनों ब्रांच के लिए, ठीक है। मैं सारा मिटा दे रहा हूँ, सिर्फ राउंड टू को आपको दिखा रहा हूँ, ठीक है। अगर देखो राउंड टू में अगर और बच्चों को एडमिशन नहीं मिलता है तो फर्स्ट राउंड का जो आपका यहाँ पे ओपनिंग क्लोजिंग रैंक रहेगा वही रिपीट किया जाएगा यहाँ पे। जैसे यहाँ पे देखो आठ है, दोबारा अंठावन दिखा रहा है, तो इसको जो है रिपीट, तो इसको यहाँ पर आप देख पा रहे हैं जैसा कि रिपीट किया जा रहा है। और ऐसे ही अगर एडमिशन आगे नहीं दिया जाता है बच्चों को तो रिपीट ही होता है। अब देखो यहाँ पे ओपनिंग तो इकसठ ही दिखा रहा है, यहाँ भी इकसठ दिखा रहा है, लेकिन यहाँ पे देखिए दोबारा से आपका ये अट्ठासीवां रैंक जो है दिखा रहा है, मतलब इकसठ से अट्ठासी रैंक तक, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे राउंड थर्ड में जो है सीधे एडमिशन मिला नौ रैंक से लेकर के आपका बयासी रैंक तक, है ना। तो कहने का मतलब अगर एडमिशन नहीं होगा तो वही रैंक्स जो है आपको रिपीट होते हुए दिखाई देंगे, वही अगेन एंड अगेन यहाँ पे आपके जो रैंक्स है ओपनिंग क्लोजिंग वो आपको रिपीट किए जाएंगे। तो इस तरीके से आप बहुत सारी टेक्निक है, बहुत सारी फिल्टर्स हैं जो मैं एक एक करके आप सभी को तरीका सिखाऊंगा और वो सब सीख सकते हो आप। आपको ए टू जेड सारी डीपली नॉलेज काउंसलिंग के बारे में दूंगा, आपको सारी चीजें सिखाऊंगा ए टू जेड, ठीक है। बस चैनल से जुड़े रहिए, स्टे ट्यून्ड, हर वीडियोस पे नजर बनाए रखिए, वीडियो को बारीकी से देखिए, कंप्लीट वीडियो देखिए, स्किप बिल्कुल भी मत करिए, क्योंकि अगर आप स्किप करोगे तो आधा अधूरा ज्ञान लेकर के जाओगे और वही होता है अधजल गगरी छलकत जाए, और आपका यहाँ पे आधा अधूरा ज्ञान जो है विष के समान आपके साथ कर देगा, जो है यहाँ पे आपके लिए ही नुकसानदेह हो जाएगा, है ना। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, सीख रहे हो तो पूरी तरीके से सीखो और पूरी चीजें मैं आपको सिखाऊंगा। तो इस तरीके से ओ आर सी आर है आपका, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपको जो है एडमिशन दिया जाएगा। एंड जैसा कि मैंने आपको बताया यहाँ पे कि आप सभी के लिए जो चॉइस फिलिंग है वो उपलब्ध करा दिया गया है और ये आपको बिल्कुल भी गलती नहीं करनी है। कब सर करेंगे चॉइस फिलिंग? चॉइस फिलिंग आपको करना है दोस्त आपका जब आपका रैंक कार्ड रिलीज हो जाएगा, है ना। आफ्टर रैंक कार्ड रिलीजिंग, यानी कि आप जब आपका जो यहाँ पर रैंक कार्ड है जिस डेट को रिलीज हो जाएगा उसके बाद आपको चॉइस फिलिंग करनी है। और ये आपका रैंक कार्ड कब तक आ जाएगा दोस्त और आपकी चॉइस फिलिंग की लास्ट डेट कब तक है, ये दोनों मैं आपको दिखाता हूं।
तो स्टूडेंट्स, जैसा कि आप सभी देख पा रहे हैं कि यहाँ पर 20 अगस्त 2023 तक आप अपने चॉइस में मॉडिफिकेशन कर पाएंगे, अपने पुराने चॉइस को डिलीट एंड नए चॉइस को जो है यहाँ पे ऐड कर पाएंगे, जोड़ पाएंगे। तो ये आपकी लास्ट डेट होने वाली है 20 अगस्त, जो कि आप यहाँ पे अपना मॉडिफिकेशन कर सकते हैं। इसके साथ ही मैं आपको बता दूं कि अगर आप यहाँ पे स्टार्टिंग डेट की बात करोगे तो 7 अगस्त इन्होंने बताया था, बट यहाँ पे 9 अगस्त से जो है मॉडिफिकेशन आपका स्टार्ट हो गया है। अभी आप लॉग इन करके जो है चेक कर सकते हो, ठीक है। लेकिन देखिए, आपको अपनी choice filling after declaring of rank card ही आपको करना है यहाँ पर अपना चॉइस फिलिंग, क्योंकि रैंक जो है वो मेन है, रैंक से ही आपको एडमिशन मिलेगा। जैसा कि मैंने पहले भी, भी आपको बता चुका हूं मैं कि आपके जो एडमिशन होते हैं वो ओ आर सी आर के अकॉर्डिंग होते हैं, जो कि मैंने आपको यहाँ पे दिखा चुका हूं। और इस ओ आर सी आर को एनालिसिस करके ही आप अपनी चॉइस फिलिंग जब करोगे तभी आपको यहाँ पर एडमिशन मिलेगा, नहीं तो आप चाहे जितनी भी चॉइस फिलिंग कर लो, हाँ फर्जी चॉइस फिलिंग करोगे तो जहां उसमें घटिया चॉइस फिलिंग होगा, प्राइवेट अगर गलती से भर दिए तो प्राइवेट ही आपका अलर्ट करेगा और सरकारी और एडेड कॉलेज कभी भी आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये चीज़ समझ लीजिएगा, प्राइवेट ही आपको अलर्ट होगा अगर प्राइवेट गलती से भी अपने चॉइस फिलिंग में भर लिए। इसलिए गलती और जल्दबाजी बिल्कुल मत करना चॉइस फिलिंग में, और लॉक तो बिल्कुल भी मत करना। वैसे तो जो है यहाँ पे चॉइस को लॉक करने का ऑप्शन आपको नहीं दिया गया है। जैसे ही वो सारी चीज़ें जो प्रोसेस है वो स्टार्ट होगा उसकी पूरी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर इस चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी। इसके लिए चाहिए चैनल को आप सभी सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल पे सिलेक्ट कर लें। साथ में मैं आपको कहूँगा कि Telegram Group को भी ज़रूर ज्वाइन करके रखें, क्योंकि सबसे पहले वहां पर जो भी क्लासेस एंड लाइव सेशंस की जो लिंक्स होती हैं वो शेयर की जाती हैं। एंड साथ में आप सभी को यहाँ पे जो PDF अगर कोई भी शेयर किया जाता है तो वो Telegram Group में ही आपको मिल सकता है, इसलिए आप लोग Telegram Group को ज़रूर ज्वाइन करें, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, सबसे पहले अपडेट के लिए। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। I hope आप सभी को चॉइस फिलिंग एंड साथ में आपको ओ आर सी आर के बारे में, ठीक है, और इसके अलावा अन्य जो भी डाउट्स थे आपके लॉगिन वगैरह के हिसाब से, आंसर की के जो है यहाँ पे जो भी डाउट थे आंसर की के बारे में दोबारा आपको बता दूं कि आंसर की आपका जो है यहाँ पे आंसर की जो है जो चैलेंज है, है ना, क्वेश्चन एंड आंसर जो चैलेंज होगा वो आपका यहाँ पर स्टार्ट हो रहा है 10 अगस्त से, आप यहाँ पे कर पाओगे। 9 अगस्त का जो है यहाँ पे अपडेट कर दिया गया था, जो कि लगातार अनवरत प्रयास के बाद हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे 10 अगस्त तक आप कर पाओगे, 10 अगस्त से कर पाओगे, और 11 अगस्त जो है यहाँ पे लास्ट डेट है, 10 और 11 अगस्त को ही कर पाओगे। 12 को आपका कुछ भी नहीं बचेगा, कोई ऑप्शन आपके पास नहीं होगा, आप अपना आंसर की भी नहीं देख पाओगे। तो आप स्टे ट्यून्ड रहिए, वीडियोस को लगातार देखते रहिए, चैनल से जुड़े रहिए, ताकि कोई वीडियो मिस ना हो ना हो आपसे आंसर की के रिगार्डिंग एंड काउंसलिंग के रिगार्डिंग। एंड मैं आपको बता दूं, जो भी बच्चे काउंसलिंग कराना चाहते हैं हमसे, वो nine zero seven six nine two nine seven seven eight four WhatsApp number है हमारा। जब आपका रैंक कार्ड यानी रिजल्ट आ जाएगा तो आपको अपना रैंक कार्ड शेयर करना है एंड रैंक कार्ड के साथ आपको अपना लॉगिन डिटेल्स शेयर करना है एंड लॉगिन डिटेल्स के साथ आपको यहाँ पर थ्री हंड्रेड रुपीज़ की जो काउंसलिंग फीस है वो पे करनी है, जो कि इसी व्हाट्सअप पे क्यूआर कोड लगा है उसको स्कैन करके ये फीस पे कर देनी है एंड आपको यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन करा लेना है। रजिस्ट्रेशन अब जो है पहले रजिस्ट्रेशन जो बच्चे करा चुके हैं वो करा चुके हैं, अब रजिस्ट्रेशन क्लोज कर दिया गया है स्लॉट फुल होने की वजह से। और यहाँ पे आपका अब जब रैंक कार्ड आ जाएगा उसके बाद ही दोबारा स्लॉट ओपन होगा, तो आप उसके बाद क्यूआर कोड को स्कैन करके फी पे कर दीजिएगा और अपने डिटेल्स सारे rank card and login details share करके और फीस की स्क्रीनशॉट जो है वो आप इसी व्हाट्सअप नंबर पर भेज दीजिएगा, तो आपकी काउंसलिंग हमारे द्वारा एकदम जो है इंश्योर कर लिया जाएगा। आपका हंड्रेड परसेंट आपकी गवर्नमेंट कॉलेज की गारंटी ली जाएगी और हंड्रेड परसेंट आपको गवर्नमेंट कॉलेज जो है यहाँ अलॉट किया जा किया जाएगा। अगर बहुत ज़्यादा हद से ज़्यादा घटिया वाला रैंक होगा, एक लाख से पार होगा, डेढ़ लाख होगा, तो गवर्नमेंट से थोड़ा सा नीचे यानी एडेड कॉलेज आपको दिलाएंगे, लेकिन एडेड में भी अच्छे कॉलेज में आपको भेजा जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं है कि आपको प्राइवेट कॉलेज में कहीं से भी एडमिशन यहाँ पे मिलेगा, आपको बेस्ट से बेस्ट। और ये भी होगा कि आपको ट्रांसपेरेंसी भी रहेगी, आपको जानकारी दी जाएगी कि हाँ बच्चा आपको यही यही कॉलेज मिल सकता है, उसकी भी इंफॉर्मेशन आपकी काउंसलिंग से पहले दी जाएगी एंड उसको इन्फॉर्म करके ही आपकी आप आपके लिए जो कॉलेज है वो फिल किया जाएगा एंड उसकी चॉइस फिलिंग की जाएगी, उसकी पूरी इंफॉर्मेशन जो है दी जाएगी, है ना। तो ये प्रोसेस रहने वाला है काउंसलिंग का, जिसको जिसकी पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ आपका काउंसलिंग किया जाएगा, पूरी इंफॉर्मेशन आपको दे करके। एंड आपके घर से ज़्यादा से ज़्यादा नियरेस्ट जितने कॉलेज हो सकते हैं उस नियरेस्ट से नियरेस्ट कॉलेज में आपकी काउंसलिंग कराई जाएगी। तो ये प्रोसेस होने वाला है रजिस्ट्रेशन का, जो कि देखो अगर देखो भाई इतना ज़्यादा आपका चैट हो जाता है व्हाट्सएप पे कि सबका रिप्लाई देना हमारे लिए पॉसिबल नहीं होता है ना, तो सबका रिप्लाई नहीं मिल सकता बच्चा। जो भी यहाँ पे आपके देखिए कमेंट या मैसेज मैं पढ़ता ज़रूर हूँ बट रिप्लाई सबका देना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि इतनी बड़ी हमारी टीम नहीं है, है ना। तो इसलिए क्या है कि आपका यहाँ पे काउंसलिंग तो कर दिया जाएगा हंड्रेड परसेंट, लेकिन आपसे ज़्यादा बातचीत बातचीत वही होगी जो हमारा मैसेज आप तक पहुंचाया जा सके या आपका मैसेज हमारे तक आ सके। लेकिन अनदर कोई भी आप सिर्फ क्वेश्चन पूछोगे तो क्वेश्चंस की क्वेरी आपकी कंप्लीट करने के लिए ऑलवेज मैं कहता हूं कि आप कमेंट करिए, वीडियो में कमेंट करेंगे, कमेंट अगर रेस्पेक्टफुली है आपका तो हंड्रेड परसेंट इसका रिप्लाई मिलेगा। अन्यथा की कंडीशन में आप व्हाट्सएप पे जो है यहाँ पे मैं जैसा कि बार बार आपसे रिपीट करता हूँ कि वो काउंसलिंग पर्पज से है और आप अपना जो भी काउंसलिंग कराना चाहते हैं बच्चे आप में से, वो वहां से संपर्क करके जो भी प्रोसीजर बताया जा रहा है उसको फॉलो करके अपनी काउंसलिंग करा सकते हैं, ना। एंड साथ में आंसर की को लेकर के अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रहा है तो वो भी nine zero seven six nine two nine seven eight four पे अपने लॉगिन डिटेल्स भेज करके आप क्या कर सकते हो, वहां पे अपना आंसर की जो है वो प्राप्त कर सकते हो, उसकी PDF प्राप्त कर सकते हो। ये सुविधा फ्री ऑफ कॉस्ट हम आप सभी को उपलब्ध करा रहे हैं ना, इसमें कोई चार्ज फीस आपको नहीं देना है। जो भी बच्चा आंसर की आने के बाद अपना लॉगिन डिटेल प्रोवाइड कराएगा, ध्यान दीजिएगा दोबारा मैं बोल रहा हूं, आपका यहाँ पर जब आंसर किया जाएगा उसके बाद जब जब आपकी लिंक प्रोवाइड करा दी जाएगी, जब वीडियो आपको दे दिया जाएगा इसके रिगार्डिंग कि कैसे डाउनलोड करना है, उसके बावजूद भी अगर दिक्कत आएगा तो आप यहाँ पे इस व्हाट्सअप नंबर पे जो है अपना लॉगिन डिटेल शेयर करके अपना आंसर की डाउनलोड करवा सकते हो। तो I hope आज का ये वीडियो जो है वो आपको अच्छा लगा हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिएगा एंड अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। एंड कोई भी गलती दोस्तों मत करिएगा, क्योंकि एक भी गलती आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है। जैसा कि पिछले समय में आपने देखा कि एडमिट कार्ड से जुड़ी बहुत सारी समस्याएं बच्चों को आ रही थी, जिसने भी गलती करी वो बहुत सारे बच्चों ने एग्जाम भी नहीं दे पाया है ना, एग्जाम भी नहीं, एग्जाम में भी नहीं बैठ पाए, है ना। तो अब आगे जैसे जैसे बच्चे गलती करते जाएंगे वैसे वैसे यहाँ पे छांटते उनको चला जाएगा, इसलिए गलती आपको नहीं करना है, इसलिए लगातार वीडियोस को आप सभी फॉलो करते रहिए, है ना। एंड जो भी इंस्ट्रक्शंस दिया जा रहा है उसको फॉलो करते रहिए। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे किसी अन्य वीडियो लाइव सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें।